स्वागत है बच्चों आपका अपने YouTube channel Todaysdawneducation में। प्यारे बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं कि ये चल रहा है क्वेश्चन आंसर का सीरीज, जिसमें हम सॉल्व करते हैं क्वेश्चन आंसर को। तो आज हम एक नए चैप्टर को शुरू करने वाले हैं। चैप्टर का नाम है शरीर में गति। ओके, शरीर में गति सब्जेक्ट है आपका साइंस यानी विज्ञान। चैप्टर का नाम है शरीर में गति और चैप्टर नंबर है एट। ओके, तो मैं आपको बता दूं, अगर आप इस चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम लाते हैं आपके लिए ऐसे ही सॉल्यूशन वाली वीडियोस। और अगर आपने इससे पहले की वीडियोस को नहीं देखा है तो चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर के आप उन सारी वीडियोस को सीरियल वाइज देख पाएंगे। तो चलिए बिना देर किए हुए हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और अधिक से अधिक अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि उनको भी इस वीडियो का लाभ मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है जो आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, यानी फिल इन दी ब्लैंक्स हमको करना है। देखते हैं पहला क्वेश्चन, अस्थियों की संधियां शरीर को डैश में सहायता करती हैं। तो यहाँ पे फिल किया जाएगा गति। अस्थियों की संधियां शरीर को गति में सहायता करती हैं। नेक्स्ट है, अस्थियां और उपास्थि संयुक्त रूप से शरीर को डैश बनाती हैं। तो यहाँ पे फिल होगा सुंदर। अस्थियां और उपास्थि संयुक्त रूप से शरीर को सुंदर बनाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोहनी की अस्थियां डैश संधि द्वारा जुड़ी होती हैं। तो इसमें फिल किया जाएगा हिंज संधि। कोहनी और अस्थियां हिंज संधि के द्वारा जुड़ी होती हैं। नेक्स्ट देखते हैं, गति करते समय डैश के संकुचन से अस्थियां खिंचती हैं। तो यहाँ पे फिल होगा पेशी। पेशी के संकुचन से अस्थियां खिंचती हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड, निम्नलिखित दिए गए कथन सत्य हैं या असत्य, इसका उल्लेख कीजिए। तो देखते हैं, ट्रू फॉल्स का इसमें निशान लगाना है, हमें टिक मार्क करना है। देखते हैं, सभी जंतुओं की गति एवं चलन बिल्कुल एक समान होता है। तो यहाँ पे हम निशान लगा देंगे, टिक लगा देंगे असत्य का, यानी ये बिल्कुल रॉन्ग है। ओके, यह हो जाएगा आपका रॉन्ग। और नेक्स्ट है, उपास्थि अस्थि की अपेक्षा कठोर होती है। तो ये भी हो जाएगा आपका रॉन्ग। नेक्स्ट है, उंगलियों की अस्थियों में संधि नहीं होती। तो ये भी हो जाएगा आपका रॉन्ग। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है, अग्रभुजा में दो अस्थियां होती हैं। तो ये हो जाएगा आपका राइट। नेक्स्ट है, तिलचट्टों में बाह्य कंकाल पाया जाता है। तो ये भी हो जाएगा आपका राइट।
नेक्स्ट देखते हैं question number third. Column first में दिए गए शब्दों का संबंध कॉलम टू के एक या अधिक कथनों से जोड़िए। तो देखते हैं इसका आंसर। पहला है इसमें ऊपरी जबड़ा, तो ऊपरी जबड़ा ए वाले में इसको मैच करेंगे हम फोर से। ओके, ए वाला मैच होगा किसमें? फोर में। ऊपरी जबड़ा एक अचल संधि है। ओके, बी वाले को देखते हैं मछली, तो इसको मैच करेंगे हम सेवन में। मछली का शरीर धारा रेखीय होता है। और तीसरा है सी पसलियाँ, तो इसको मैच करेंगे हम फाइव में। हृदय की सुरक्षा करती हैं, पसलियाँ हृदय की सुरक्षा करती हैं। और चौथा है डी घोंघा, तो इसको मैच करेंगे सिक्स वाले में। घोंघा बहुत धीमी गति से चलता है। और ई वाला है तिलचट्टा, तो इसमें हम मैच करेंगे, इसमें आपके ये तीन आ जाएंगे। तिलचट्टा बाह्य तिलचट्टे में बाह्य कंकाल होते हैं और ये हवा में उड़ सकता है। और पहला इसमें ऑप्शन पहला है तिलचट्टे के शरीर पर पंख होते हैं। ओके, तो ये हो गया आपका मैचिंग वर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, निम्न प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो पहला प्रश्न है आपका, कंदुक खल्लिका संधि क्या है? आंसर देखते हैं। कंदुक खल्लिका संधि में एक अस्थि का गेंद जैसा गोल हिस्सा दूसरी अस्थि की कटोरी रूपी गुहिका में धंसा हुआ होता है। इस प्रकार की संधि सभी दिशाओं में गति प्रदान करती है। ओके, तो ये रहा आपका आंसर नंबर का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कपाल की कौन कौन सी अस्थि गति करती है? आंसर देखते हैं। कपाल की केवल निचले जबड़े की अस्थि गति करती है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमारी कोहनी पीछे की ओर क्यों नहीं मुड़ सकती? आंसर है इसका, कोहनी में हिंज यानी कब्जा संधि होती है जिसमें केवल आगे और पीछे एक ही दिशा में गति हो सकती है। इसी कारण कोहनी पीछे की ओर नहीं मुड़ सकती। ओके, कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चन आंसर भी मैंने इंक्लूड किया है जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो चलिए कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चन आंसर को भी देख लेते हैं।
क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, मानव शरीर में संधि किसे कहते हैं? आंसर है, मानव अपने शरीर के विभिन्न भागों को उसी स्थान से मोड़ या घुमा सकता है जहां पर दो हिस्से एक दूसरे से जुड़े हों, जैसे कोहनी, कंधा, गर्दन आदि। इसी जुड़े हुए स्थान को संधि कहते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर सेकंड, धुराग्र संधि किसे कहते हैं? आंसर है इसका, गर्दन और सिर को जोड़ने वाली संधि को धुराग्र संधि कहते हैं। इसके द्वारा शरीर को आगे पीछे और दाएं बाएं घुमा सकते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड, अचल संधि किसे कहते हैं? आंसर है, जिस संधि में गति संभव न हो सक उसे अचल संधि कहते हैं। जिसमें गति नहीं होती है उसे अचल कहते हैं, यानी अचल यानी जो चल ना सके। ओके, नेक्स्ट देखते हैं, हमारे शरीर के विभिन्न अंगों को विभिन्न आकृति कौन प्रदान करता है? आंसर देखते हैं, हमारे शरीर की सभी अस्थियां हमारे शरीर को एक सुंदर आकृति प्रदान करने के लिए एक ढांचे का निर्माण करती हैं। इस ढांचे को कंकाल कहते हैं। ये रहा आपका answer number four. Next question देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव, कार्पेल किसे कहते हैं? आंसर देखते हैं इसका, मानव शरीर की कलाई अनेक छोटी छोटी अस्थियों से बनी है जिसे कार्पेल कहते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, पसली पिंजर किसे कहते हैं? आंसर है, हमारी छाती की हड्डियों को पसली कहते हैं। इनसे एक पिंजरे जैसी संरचना बनती है जिसे पसली पिंजर कहते हैं। ओके, ये पसलियां हृदय की रक्षा भी करती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन, मेरुदंड यानी रीढ़ की हड्डी क्या है? आंसर है इसका, मेरुदंड पीठ की हड्डियों का एक समूह है जो सिर के पिछले भाग से होकर गुदा के पास तक जाती है। यह अनेक छोटी-छोटी अस्थियों से बना है जिसे कशेरुक कहते हैं। इसमें तैंतीस कशेरुक होते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, उपास्थि किसे कहते हैं? आंसर है, जो अस्थियों यानी हड्डियों जैसा कठोर नहीं होता तथा जिन्हें मोड़ा नहीं जा सकता है उन्हें उपास्थि कहते हैं, उन्हें उपास्थि कहते हैं। ओके, तो ये रहा आपका आज का लास्ट क्वेश्चन। तो I am sure ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और अधिक से अधिक अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर करें। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि आपको मिलने वाली है ऐसी ही सॉल्यूशन वाली वीडियोस।
ओके, तो बेल आइकन को भी प्रेस कर दें जिससे जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं तो इसका नोटिफिकेशन आपको पहले मिल सके। तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए कीप लर्निंग, बी कनेक्टेड और देखते रहिए Todaysdawneducation.